Hello friends, welcome to my YouTube channel AK FutureStudy PoinT. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है JAC board class 12th chemistry का 12 chapter aldehyde ketone and carboxylic acid का मोस्ट इम्पोर्टेंट subjective question. तो फ्रेंड्स, ये जो हमारा चैप्टर है 12 chapter aldehyde ketone and carboxylic acid, ये JAC board term 2 exam में सब्जेक्टिव टाइप से पूछा जाने वाला चैप्टर है। यानी कि फ्रेंड्स, इस चैप्टर से हमें सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको इस 12 चैप्टर का कुछ most important previous year question and JAC द्वारा पारित मॉडल सेट का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमारा 12 चैप्टर का है बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो भी हम क्वेश्चन बताएंगे आपको वो क्या रहेगा, हमारा प्रीवियस ईयर्स रहेगा या JAC द्वारा पारित मॉडल सेट का ही हमारा क्वेश्चन रहेगा, और कुछ क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो भी हमारा रहेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्न यौगिक का संरचना लिखिए। यहाँ पर कुछ यौगिक का नाम दिया गया है, उसका क्या करना है, हमें संरचना बनाना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने बताया कि जो भी हमारा क्वेश्चन है वो कभी ना कभी एग्जाम में पूछे गए हैं, और उसमें से और क्या है हमारा JAC द्वारा पारित मॉडल सेट का है और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट में आया है कि अल्फा मेथॉक्सी प्रोपियोन aldehyde, इसका क्या करना है, हमें फिगर बनाना है अल्फा मेथॉक्सी प्रोपियोन aldehyde का। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अल्फा है, मेथॉक्सी है और प्रोपियोन aldehyde है। यहाँ पर क्रियाशील मूलक क्या है, aldehyde है। तो क्रियाशील मूलक aldehyde का क्या होता है, सी एच ओ होता है। तो देखेंगे हम कि यहाँ पर हमारा सी एच ओ aldehyde का क्रियाशील मूलक लगा हुआ है और अल्फा स्थान पर मेथॉक्सी लगा हुआ है। तो हम यहाँ पर कार्बन को अल्फा कार्बन माने और इस पर क्या लगा है, मेथॉक्सी लगा हुआ है। और प्रोपियोन, प्रोपियोन कहने का मतलब इसमें एक लंबी श्रृंखला चैन है, उसमें कितने कार्बन है, तो 3 कार्बन को हम कहते हैं प्रोपियोन। तो मेथ एथ प्रोप, 3 कार्बन है तो इसको हम प्रोपियोन कहेंगे। यहाँ पर हमारा नंबरिंग भी किया हुआ है 3 तक, तो ये हमारा प्रोपियोन हो गया। तो इसका फाइनल नेम क्या होता है कि अल्फा मेथॉक्सी, अल्फा स्थान पर मेथॉक्सी है तो इसको हम लिखेंगे अल्फा मेथॉक्सी प्रोपियोन। 3 कार्बन है तो उसको हम प्रोपियोन कहते हैं, और aldehyde क्रियाशील मूलक लगा है तो उसको हम aldehyde कहते हैं। ये हमारा इसका फिगर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा फिगर इसमें कि three hydroxy butanal, three hydroxy butanal यानी कि तीसरे कार्बन पर हमारा हाइड्रोक्सी समूह रहेगा और ब्यूटेनल यानी कि हमारे पास 4 कार्बन रहेगा। तो यहाँ पर देखेंगे 1 2 3 4 कार्बन है तो हम यहाँ पर ब्यूटेनल लिख दिए। 3 हाइड्रोक्सी यानी कि तीसरे कार्बन पर हमारा हाइड्रोक्सी समूह लगा हुआ है ओ एच, तो ये हमारा हो जाएगा 3 हाइड्रोक्सी। तो हमने यहाँ पर नंबरिंग भी कर दिया 1 2 3 4। तो तीसरे स्थान पर क्या हमारे पास हाइड्रोक्सी है ओ एच।
तो इसको हम लिख देंगे थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनल। इसका हमारा फिगर कुछ इस तरीके से हो जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा इसका आंसर। अब चलते हैं नेक्स्ट नंबर पर। नेक्स्ट नंबर क्या है हमारे पास, कह रहा है बेंजल्डिहाइड। बेंजल्डिहाइड का यहाँ पर चित्र बनाना है, तो ये बेंजल्डिहाइड का फॉर्मूला होता है C six H five C H O. तो सी सिक्स एच फाइव तो हमारा बेंजीन हो गया, तो बेंजीन का फिगर बहुत ही आसान होता है, इस तरीके से यहाँ पर राउंडिंग देते हैं और सी एच ओ को हम एक स्थान पर यहाँ पर सी एच ओ ऐसे भी लिख सकते हैं, या आप इसको ऐसे भी ओपन करके लिख सकते हो, तो आपका दोनों सही हो जाएगा। तो ये हमारा हो जाएगा इसका राइट आंसर, इसका फिगर डायग्राम। नेक्स्ट है यहाँ पर, नेक्स्ट है कि फोर मेथिल पेंटेनल बनाना है। फोर मेथिल पेंटेनल, यहाँ पर देखेंगे पेंटेनल यानी कि पाँच कार्बन का श्रृंखला रहेगा और फोर मेथिल यानी कि चौथे कार्बन पर हमारा मेथिल समूह जुड़ा रहेगा। तो देखेंगे कि हमारे पास एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन है, एक लंबी श्रृंखला, उसको हम पेंटेनल कर दिए और चौथे स्थान पर हमारे पास सी एच थ्री लगा हुआ है, तो उसको हम कहते हैं फोर मेथिल। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसका फाइनल नेम क्या होगा हमारे पास कि फोर मेथिल, चौथे स्थान पर मेथिल है तो फोर मेथिल पेंटेनल, पाँच कार्बन है पूरे, तो इसको हम कहते हैं पेंटेनल। तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा कुछ इस तरीके का, इसका संरचना सूत्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकेंड में कि निम्नलिखित अभिक्रिया का उत्पाद को लिखें, यानी कि इसमें दिया रहेगा आपको सिर्फ इतना दिया रहेगा एग्जाम में, इतना दिया रहेगा और बोलेगा कि आपका उत्पाद क्या है, आपका क्या प्रतिफल बन रहा है उसको बताएं। आपके यहाँ पर नाम भी नहीं दिया हुआ रहेगा, सिर्फ इतना आपका दो चीज़ दे दिएगा और बोलेगा कि आपको यहाँ पर उत्पाद को बताना है कि क्या बाहर निकलेगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारे पास क्या दिया हुआ है, दिया हुआ है C six H six benzene दिया हुआ है और C two H five C O C L है, इसको हम कहते हैं प्रोपियोन क्लोराइड। और इसको क्या कर रहा है, इसको निर्जलीकरण, निर्जल कर रहा है, निर्जलीकरण कर रहा है A L C L three को उपस्थिति में, यानी कि एल्युमिनियम टेट्राक्लोराइड को उपस्थिति में इसका निर्जलीकरण कर रहा है। किसका किसका, बेंजीन और प्रोपियोन क्लोराइड का। तो जब हम ये दोनों को आपस में मिलाते हैं और इसको निर्जलीकरण कराते हैं ए एल सी एल थ्री की उपस्थिति में, तो हमारे पास क्या प्राप्त होता है, इसी को बता रहा है। तो हमारे पास प्राप्त होता है यहाँ पर कि प्रोपियोन, यहाँ पर प्रोपियोफिनॉन, या हम कह सकते हैं इसको वन फेनिल प्रोपिनॉन, यानी इसका दो नाम होता है। तो देखते हैं यहाँ पर कैसे बनता है। ये हमारा सी सिक्स एच सिक्स तो बेंजीन है, तो हम यहाँ पर benzene C six H six ना लिख करके हमने यहाँ पर फिगर बना दिया है बेंजीन का, एक हो गया। और हम यहाँ पर देखते हैं कि सी सिक्स एच सिक्स है, तो सी सिक्स एच सिक्स हो गया और यहाँ पर एक हाइड्रोजन होता है, तो हमने यहाँ से एक हाइड्रोजन को निकाल लिया, यहाँ पर खाली जगह बना दिया और खाली जगह पर हमने नाल करके इतना कोर पुट कर दिया सी डबल ओ डबल ओ और C two H five C two H five, और यहाँ हमारा एच सी एल बच गया और यहाँ से हमने C two C six H five रखा था, तो यहाँ पर हमारा एक एच एक्स्ट्रा बच गया, तो वो क्या बन गया, एच और हमारे पास यहाँ सी एल, एच और सी एल मिलकर क्या बन गया, एच सी एल बन गया। और बाकी सारा कैसे रिएक्शन किया, बेंजीन से बेंजीन आ गया, यहाँ से खाली एक हाइड्रोजन हटा दिए और बाकी को C two H five C L O को यहाँ पर पुट कर दिया और एच सी एल अगल हो गया, अलग हो गया। तो इसका हमारा नाम क्या होता है, प्रोपियोन फिनॉन, एक कर सकते हैं ये नाम, और एक और क्या नाम कर सकते हैं, one phenol, one phenyl propanone, propanone. तो ये भी हमारा इसका नाम होता है। ये इस अभिक्रिया को हम क्या कहते हैं, ये अभिक्रिया हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब हम बेंजीन के साथ प्रोपीन, प्रोपिनॉन क्लोराइड की अभिक्रिया आपस में कराते हैं एल सी एल थ्री की उपस्थिति में, तो इस अभिक्रिया को हम कहते हैं फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। ये आपका अभिक्रिया हमेशा पूछा जाता है और ये आपको दिया रहेगा, बोलेगा कि कैसा अभिक्रिया, तो इसको हम कहेंगे फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। जब भी अगर आपको बेंजीन दिया रहे और प्रोपिनियन क्लोराइड दिया रहे और बोले कि एल सी एल थ्री की उपस्थिति में इसका निर्जलीकरण कराना है, तो आप क्या लिखना है इसका, ये हमारा फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया है। उसी का एक और एग्जाम्पल है, इसमें भी बेंजीन है। यहाँ पर देखें सी सिक्स एच फाइव के साथ और जुड़ा हुआ है, सी एच टू का whole twice C O L है, सी डी है, सी डी है हमारे पास यहाँ सी डी है। तो हम यहाँ पर देखें C six H five C H two का होल ट्वाइस सी डी, तो इसका हमारा क्या नाम होता है, इसका नाम होता है डाई बेंजिल कैडमियम। सी डी है तो इसका नाम कैडमियम होगा। और डाई बेंजीन क्यों रहा, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर होल ट्वाइस में दो है, तो ये हमारा इसका नाम हो जाएगा डाई बेंजिल कैडमियम। और प्लस में हो गया हमारे पास एथेनॉल क्लोराइड। वहाँ पर हमारे पास क्या था, यहाँ पर था हमारे पास सी टू एच फाइव, तो इसको हम कहते थे प्रोपिनियन क्लोराइड। और यहाँ पर हमारे पास क्या है, सी एच थ्री है, तो इसको हम कहेंगे इथेनॉल क्लोराइड। इसका भी क्या करेंगे हम, ड्राई ईथर की उपस्थिति में इसका भी निर्जलीकरण कराएंगे। तो यहाँ पर हमारे पास क्या प्राप्त होगा, two C H three C H three C double O ये प्राप्त हो जाएगा। यहाँ से C H three C double O, यहाँ से C H three C double O और सी यहाँ से C six H five C H two है ना, तो यहाँ पर क्या होगा, सी सिक्स एच फाइव आ जाएगा और C H two C H two आ जाएगा। यहाँ पर होल ट्वाइस था और सी डी है जो ना वो हमारा बाहर निकल जाता है, तो वो बाहर निकल जाता है, हमने उसको नहीं लिखा है, कोई जरूरत नहीं है। तो यही हमारा निर्माण होगा, वन फेनिल प्रोपेनोन का निर्माण होता है जब हम डाई बेंजिल कैडमियम और एथेनॉल क्लोराइड के साथ अभिक्रिया कराते हैं ड्राई ईथर की उपस्थिति में, सूखा ईथर की उपस्थिति में, तो हमारा वन फेनिल प्रोपेनॉन का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड में कह रहा है कि निम्नलिखित यौगिक का आईयूपीएसी नाम लिखे। इसमें कुछ यौगिक दिया गया है, कह रहा है कि उसका आईयूपीएसी नाम लिखना है। तो यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट में क्या कौन सा यौगिक है, फर्स्ट में यौगिक है कि पीएच है और C H two C H two C double O H है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कार्बन की संख्या सबसे पहले गिनेंगे, तो कार्बन की संख्या एक दो तीन है। तो तीन कार्बन की संख्या के लिए हम क्या करते हैं, प्रोप का निर्माण करते हैं। और यहाँ पर सी डबल ओ एच यानी कि इसमें कौन सा क्रियाशील मूलक है, ओइक मूलक है, यानी कि एक अम्ल का मूलक है, ओइक अम्ल उसी का है क्रियाशील मूलक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे एक दो तीन है, तो थ्री फेनिल, फेनिल कहते हैं इसको पीएच को, तो यहाँ पर लिखेंगे हम कि थ्री फेनिल एक दो तीन, तीसरे स्थान पर हमारा फेनिल है, यहाँ पर देखेंगे एक है, दो है, तीन है, तो तीसरे स्थान पर क्या हमारा फेनिल है, तो थ्री फेनिल प्रोपेनोइक, यहाँ पर ओइक एसिड का क्या है, यहाँ पर क्रियाशील मूलक है तो तीन है, तो मेथ एथ प्रोप होता है, तो थ्री फेनिल हो गया और प्रोपेनोइक एसिड, यहाँ पर एसिड का क्रियाशील मूलक है तो हम अम्ल लगा देंगे, तो हमारा इसका नाम हो जाएगा थ्री फेनिल प्रोपेनोइक अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर C H three C H, उसको में एक और शाखा है C H three C H two C H two C H O, यहाँ पर क्या है एक और क्रियाशील मूलक है, नल, नल का मूलक है यहाँ पर क्रियाशील मूलक। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर लंबी श्रृंखला चेन में कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच कार्बन है, और चौथे स्थान पर क्या हमारे चौथे कार्बन पर मेथिल जुड़ा हुआ है, तो हमारा नाम कैसा हो जाएगा फोर मेथिल, और क्या हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच कार्बन है तो इसका होता है पेंट, तो यहाँ पर नल जुड़ा हुआ है, नल एसिड का एक होता है क्रियाशील मूलक, तो हमारा नाम हो जाएगा फोर मेथिल पेंटेनल, इसका हो जाएगा हमारा आईयूपीएसी नेम। नेक्स्ट है, नेक्स्ट नंबर में है कि C H three C H double bond C H C H O, इसमें भी वही जुड़ा हुआ है सी एच ओ क्रियाशील मूलक aldehyde का। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमारा एक दो तीन चार यहाँ पर है कार्बन की संख्या, तो यहाँ पर नाम क्या हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ पर एक दो तीन चार है, तो चार कार्बन के लिए क्या होता है ब्यूट होता है, ये डबल बॉन्ड है तो इसका थोड़ा सा प्रक्रिया चेंज होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम चार कार्बन को लिख देंगे ब्यूट और टू इन लिखेंगे, क्योंकि हम हमारे पास क्या है एक दो दूसरे कार्बन और तीसरे कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू इन और वन ऑल लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट पर हमारा अल का क्रियाशील मूलक है, तो इसका नाम हो जाएगा हमारा ब्यूट टू इन अल, इसका नाम हो जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन कि C H three C H two C पर double bond C H C के सी एच के नीचे हमारे पास क्या है C two H five C H two C H two C L जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले गिनेंगे कार्बन की संख्या लंबी श्रृंखला के लिए, तो एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है, और देखेंगे कि चौथे कार्बन पर ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है और तीसरे कार्बन पर सी टू एच फाइव जुड़ा हुआ है, और पहले कार्बन पर क्या जुड़ा हुआ है प्राथमिक की तरह सी एल जुड़ा हुआ है यानी कि क्लोरीन। तो इसका नाम कैसे होता है सिक्स क्लोरो, यहाँ पर सिक्स कार्बन है तो हम लिखेंगे यहाँ पर सिक्स क्लोरो फोर एथिल, चौथे पर हमारे पास क्या है four ethyl hexane three one, इसका नाम हमारा हो जाएगा एक दो तीन चार।
चौथे कार्बन पर कौन सा है, सी टू एच फाइव। देखिए यहाँ पर नंबरिंग क्या है गलत, इधर से होता है एक दो तीन चार, यहाँ पर ये नंबरिंग इधर से होता है एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे होता। तब हमारा होता है यहाँ पर सिक्स क्लोरो फोर एथिल, यानी कि चौथे पर एथिल समूह है तो फोर एथिल हेक्सेन, हेक्सेन है हमारे पास यहाँ पर हेक्सेन और थ्री ऑन। तीसरे नंबर पर एक दो, तीसरे नंबर पर हमारे पास क्या है, ओ समूह जुड़ा हुआ है, सी के पास ओ समूह जुड़ा हुआ है, तो इसका नाम हो जाएगा six chloro four ethyl hexane three one, इसका नाम हो जाएगा। नेक्स्ट है next number C H three C H पर जुड़ा हुआ है, C H three C H two C पर जुड़ा हुआ है ऊपर सी एच थ्री या एच थ्री सी, उसी को हम एक ही को कहते हैं। देखिए सी एच थ्री रहे या एच थ्री सी रहे वो एक ही हमारा होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एक दो तीन चार पाँच छः है, तो यहाँ पर छः कार्बन है, इसको हम इधर से करेंगे गणना, इधर से संख्या गिनेंगे तो हम यहाँ पर देखते हैं कि हमारे पास तीन पर, तीन पर सी एच थ्री दो है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर ती, थ्री थ्री और सी एच थ्री पाँचवें पर भी है, तो थ्री थ्री फाइव ट्राई मेथिल, यानी कि तीन मेथिल हो गया यहाँ पर, तो थ्री थ्री फाइव ट्राई मेथिल कितने कार्बन है यहाँ पर पूरी लंबा श्रृंखला में, तो छः, तो हेक्सेन टू ऑन, दूसरे पर ओ समूह जुड़ा हुआ है तो लिखेंगे टू ऑन, तो इसका नाम क्या हो जाएगा three three five, three three five tri methyl hexane two one. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर, फोर पर निम्नलिखित यौगिक का संरचना बनाए। यहाँ पर यौगिक का नाम दिया उसका संरचना बनाना है। तो यहाँ पर बोला है कि three methyl butanal, three methyl butanal यानी ब्यूटेनल मतलब चार कार्बन की लंबी श्रृंखला बनाना है, तो हम एक दो तीन चार बना दिए और तीसरे स्थान पर हमको मेथिल समूह लगाना है, तो तीसरे स्थान पर हमने सी एच थ्री मेथिल लगा दिया और नल जुड़ा हुआ यानी कि सी एच ओ अंतिम कार्बन के साथ ओ जुड़ जाएगा, तो ये हमारा इसका हो जाएगा figure C H three C H C H two C H O three methyl butanal. ये सारा कभी ना कभी पूछा हुआ ही है। नेक्स्ट है four bromo two methyl hexanal. Four bromo यानी कि चौथे कार्बन पर हमारा ब्रोमीन रहेगा और दूसरे कार्बन पर मेथिल रहेगा और छः कार्बन रहेगा, तो एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है और दूसरे कार्बन पर हमारा मेथिल समूह जुड़ा हुआ है तो दूसरे पर सी एच थ्री है और चौथे पर ब्रोमो है तो चौथे पर बी आर ब्रोमो है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा four bromo two methyl hexanal और इसका हमारा ये फिगर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number heptane two one. Heptane मतलब होता है सात carbon, meth eth prop but pent hex hept, तो हेप्ट मतलब होता है सात कार्बन और टू ऑन यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात कार्बन हो गया और दूसरे पर ऑन लगा हुआ है यानी कि दूसरे पर ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, तो ये हमारा इसका फिगर हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो लिखेंगे हेप्टेन टू ऑन, दूसरे पर हमारा ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है तो इसका नाम हो जाएगा हेप्टेन टू ऑन और इसका हमारा कुछ इस तरीके का फिगर बन जाएगा, ये हमारा हो जाएगा इसका राइट आंसर।
नेक्स्ट है चौथा नंबर में हेप्टेनल। हेप्टेनल है यहाँ पर, यहाँ पर भी है सातवें नंबर पर, लेकिन यहाँ पर नल जुड़ा हुआ है। नल क्या लगता है यहाँ पर, यहाँ लगता है। तो देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात कार्बन है और यहाँ पर क्या है, नल जुड़ा हुआ है, यानी कि सी एच के साथ ओ जुड़ा हुआ है। तो हमारा इसका हो जाएगा इसका फिगर हेप्टेनल का, ये कुछ इस तरीके का हमारा हो जाएगा इसका फिगर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, डाईफेनिल मेथेनॉन। डाईफेनिल मेथेनॉन बनाना है। तो देखेंगे हमारे पास कि डाईफेनिल मेथेनॉन, तो मेथेनॉल का कितना होता है, यहाँ पर एक दो तीन होता है। तो ये हमारा इसका फिगर हो जाएगा डाईफेनिल मेथेनॉल का, इसका फार्मूला हो जाएगा संरचना सूत्र। तो ये था हमारा इसका संरचना बनाना। इसको और ओपन आप बना सकते हो, जैसे कि आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर है ना सी एच थ्री, यहाँ पर देखो सी एच टू है, तो सी एच टू यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसको कैसे लिख सकते हो आप, ऐसे लिख सकते हो सी सी एच टू है, तो एच को ऊपर ऐसे लिख देना और एक को नीचे ऐसे लिख देना, और सी एच टू है तो ऊपर एक लिख देना ऐसे एच और एक नीचे लिख देना ऐसे एच, यानी कि आप ओपन डायग्राम ही बना सकते हो। तो फ्रेंड्स ये था हमारा ट्वेल्व चैप्टर का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि हमारा इस एग्जाम में पूछा जाता है। ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट था। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।